हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में ब्लिंकिंग करता हुआ एलईडी बल्ब को एक रुपये में आज आपको मैं रिपेयर करके दिखाने वाला हूं। तो अगर आप भी अपने घर के ब्लिंकिंग करता हुआ एलईडी बल्ब को रिपेयर करना चाहते हैं, आज के इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप करके बिल्कुल मत देखना, क्योंकि स्किप करके अगर हमारा वीडियो देखेंगे तो किसी भी पार्ट को देखने या सुनने समझने में मिस कर जाएंगे, तो एक रुपये में एलईडी बल्ब को रिपेयर नहीं कर पाएंगे। बी ओरिएंट नौ वाट का एलईडी बल्ब है, तो इस बल्ब को मैं रिपेयर करने वाला हूं बहुत ही आसान तरीके से, वो भी अपने घर पे खुद रिपेयर कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद में। तो चलिए यहाँ पे मैं सबसे पहले एक बार आपको चेक करा के दिखा देता हूँ। तो ये मेरा सीरीज बोर्ड का होल्डर है और एक अच्छा बल्ब को यहाँ पे मैं आपको कनेक्शन चेक करने के लिए यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो देखिए जो अच्छा बल्ब होता है वो ऐसे ही जलते रहता है कंटिन्यू, और जो ख़राब हो जाते हैं बल्ब तो वो बल्ब क्या होता है, यहाँ पर देखिए इस तरह से देखिए ब्लिंकिंग करेगा। देखिए जब आएगा जलेगा, आएगा जलेगा, इस तरह से देखिए इस तरह से जब ब्लिंकिंग करते रहेगा तो ये बल्ब हमारा देख सकते हैं ये ब्लिंकिंग समस्या बन जाता है। तो ये जो समस्या होता है वो सर्किट से होता है। तो सर्किट से होता है तो उसको आप कैसे रिपेयर कर पाएंगे, तो उसके लिए देखिए आपको बहुत ही आसान तरीके से इसको मैं रिपेयर करके बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए इसका डिफ्यूज़र खोल लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद में इसका सर्किट को देखेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको जैसे मैं दिखाता हूँ वैसे ही आपको करते जाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका डिफ्यूज़र ही खोल लेते हैं। जैसा कि इस डिफ्यूज़र और देखिए हाउसिंग के बीच में यहाँ पे जॉइंट रहता है, तो इस जॉइंट में देखिए इस तरह से पतला या पेचकस या फिर किसी भी तरह का आप ओपनर है तो यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं इस तरह से यूज करता हूँ और ये बहुत ही ईजी तरीके से ये खुल जाता है इसका डिफ्यूज़र। अब यहाँ पे देख सकते हैं इसमें जो लगा रहता है एम सी पी सी बी। अब यहाँ पे ये आपको ये फाइंड करना है सबसे पहले कि आपका यहाँ पे एम सी पी सी बी देखिए किसी भी तरह का जला हुआ तो दिखाई नहीं दे रहा है। इस तरह से आपको सबसे पहले यहाँ पे देख लेना है। लेकिन आप भी जब अगर आप रिपेयरिंग करना शुरू कर देते हैं आपको पता चल जाएगा कि किस फॉल्ट कहाँ से आ रहा है, कौन सा फॉल्ट कहाँ से आ रहा है, इसको आपको पता चल जाएगा। तो इसका जो फॉल्ट है वो हमारा सर्किट से हो रहा है। तो इसके लिए देखिए ड्राइवर सर्किट को हम कैसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे जो दूसरा फॉल्ट हो जाता है, यहाँ पे देखिए इस वायर को हमें डिसोल्डिंग करना होगा और यहाँ पे इसको निकालना होगा। तो इसके लिए देखिए मैं सोल्डिंग आयरन की सहायता से इसको डिसोल्डिंग कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए डिसोल्डिंग करने के बाद में ये टिक्की को आपको बाहर निकालना है। अब इसको निकालने के लिए देखिए मैं जैसा कर रहा हूँ ऐसे ही सेम आप कर लीजिएगा, आपका टिक्की भी बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। एक जो ट्रिक होता है यहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं, और जो दूसरा ट्रिक होता है वो आपको यहाँ से करना है। देखिए इस जगह पे नहीं करना है, आपको यहाँ से करना है, यहाँ लगाना है पेचकस को। तो यहाँ से लगाएंगे और इसको इस साइड से करके ऊपर की साइड खींचेंगे इस तरह से दबा करके। आप यहाँ से उंगली को इस तरह से पकड़ लीजिएगा, ताकि देखिए मैं किस तरह से पकड़ा हूँ, ताकि यहाँ पे हमारा ये जो है कॉर्नर, ये हमारा बीट जो है वो टूटे ना। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे मैं प्रेस करता हूँ इस तरह से और इसको इस तरह से पकड़ के आपको बाहर की तरफ करता हूँ। तो देखिए ऐसा आपको खुल जाएगा। ये तरीका होता है खोलने का भी एक तरीका। अगर आपको खोलते खोलते जब एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप किसी भी तरह से आप खोल पाएंगे। एलईडी बल्ब का डिफ्यूज़र या टिक्की आपको खोलने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगा।
अब देखिए इसका सर्किट को मैंने यहाँ पे देखिए निकालेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इस बल्ब का जो यहाँ पे सोल्डिंग किया हुआ पॉइंट नहीं है, तो इसको आप आसानी से इसको पेच की तरह इसको निकाल सकते हैं। जो दूसरा एलईडी बल्ब होता है इसमें देखिए यहाँ पे पूरी तरीके से सोल्डिंग किया रहता है, ये फिक्स है हमारा सोल्डिंग आयरन से, तो इसको हम बिना सोल्डिंग आयरन के इसको नहीं निकाल सकते हैं। और जो ये बल्ब है यहाँ पे देख सकते हैं ओरिएंट कंपनी का बल्ब में ये डिज़ाइन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। आप किसी भी कंपनी का एलईडी बल्ब में देखिए इस तरह से जो यहाँ पे टॉप दिखाई देता है वो इस तरह से रहता है। तो इसको भी क्या करना है आपको इस पेचकस की सहायता से या फिर किसी भी ओपनर की सहायता से आप इसको ऐसे घुसा करके यहाँ पे इस तरह से निकाल लेना है। देखिए ये आपको बहुत ईजी तरीके से यहाँ से निकल जाता है इस तरह से। देखिए ये बस प्रेस किया रहता है, देखिए इतना आसानी से ये खुल जाता है। अब यहाँ पे देखिए आपको इस ड्राइवर सर्किट को यहाँ से दोनों उंगली को पकड़ करके इस तरह से थोड़ा-थोड़ा लूज करते हुए आपको बाहर लेके आना है। अब देखिए ये हमारा हाउसिंग जो है बिल्कुल सेफ तरीके से खुल गया है, किसी भी तरह का कुछ भी यहाँ पे डैमेज नहीं दिखाई देगा। आपको इस तरह से सावधानी से ओपन करना है। और यहाँ पे देखिए जो हमारा इनपुट है एसी का, ये वायर यहाँ पे लगा हुआ है। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे देखिए हमारा फ्यूजिबल रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये हमारा देख सकते हैं इस तरह से कोयल वगैरह है, यहाँ पे यहाँ पे पीएफ वगैरह है, देख सकते हैं एमओवी लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं कैपेसिटर, इंडक्टर कोयल देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे लगा है। तो ये जो ड्रम कॉइल होता है और ये फ्यूजिबल रेजिस्टेंस होता है, यही सब सबसे पहले यहाँ पे कनेक्शन होता है। देखिए उसके बाद में क्या होता है, यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर होता है, यहाँ पे रजिस्टर लगा होता है, यहाँ पे कैपेसिटर लगा रहता है, यहाँ पे देखिए आईसी लगा हुआ है। तो इतना ही सारा यहाँ पे कंपोनेंट मिल के यहाँ पे वर्किंग करता है, इस ड्राइवर सर्किट को रन करता है। देखिए सब कुछ इसमें देखिए आपको मैं बता दे रहा हूँ, थोड़ा सा जानकारी आप समझ लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हर एक कंपोनेंट का कुछ ना कुछ काम ज़रूर है, इसलिए यहाँ पे लगा हुआ है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि सबसे पहले फॉल्ट के ऊपर मैं आपको बात करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्यूजिबल रेजिस्टेंस अगर हमारा कट जाएगा, ये ये लाइन कोयल अगर कट जाएगा तो हमारा इनपुट जो है वो एसी का यहाँ पे इनपुट नहीं हो पाएगा। तो यही सब इसमें रहता है कनेक्शन, पर हमारा आउटपुट मिल रहा है और जल भी रहा है और बुझ रहा है। तो हमें ये पता करना होता है सबसे पहले इस फॉल्ट का जो बीमारी होता है वो यहाँ पे हमारा कैपेसिटर की वजह से होता है। ये सर्किट में देखिए आपको यहाँ पे छोटा सा कैपेसिटर यहाँ पे अलग से दिया हुआ है। अगर आप किसी भी एलईडी बल्ब को खोलते हैं और उसका सर्किट में एक ही कैपेसिटर लगा रहता है तो वहीं से आपका ब्लिंकिंग की समस्या बनने लग जाता है। बहुत ही कम केस में आपका आईसी ख़राब होगा, अन्यथा देखिए यही सब ख़राब होता है सबसे पहले। तो इसको देखिए आप एक रुपये में इसको परचेज़ कर सकते हैं किसी भी इलेक्ट्रॉनिक के शॉप से, बहुत ही बड़े आराम से इसको आप लेके आके आप इसको चेंज कर सकते हैं। सौ डेढ़ सौ रुपये से आपको नया बल्ब परचेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस कैपेसिटर का जो नंबर होता है यहाँ पे देखिए हंड्रेड वोल्ट सैंतालीस म्यू एफ का यहाँ पे कैपेसिटर है। तो इस कैपेसिटर को यहाँ पे चेंज करना होता है बस। ये कैपेसिटर अपने ये कैपेसिटर ख़राब हो जाते हैं तो इसी तरह से ब्लिंकिंग की समस्या बनने लगता है।
तो देखिए यहाँ पे एक छोटा सा एसएमडी कैपेसिटर यहाँ पे लगा रहता है। वो कैपेसिटर अगर आपका ख़राब हो जाता है तो देखिए वो बहुत ही कम केस में ख़राब होता है, बस आपका बड़ा वाला कैपेसिटर ही ख़राब होगा। तो इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं अपने किसी भी एलईडी बल्ब का ड्राइवर सर्किट को। और इसमें देखिए आपको क्या करना है, इसको निकाल लेना है। आपको मैं निकाल के आपको लगा के चेंज करके दूसरा आपको दिखा देता हूँ। अब प्रैक्टिकल करके भी आपको जला के दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कैपेसिटर जो है हंड्रेड वोल्ट यहाँ पे सैंतालीस मियोप का यहाँ पे देख सकते हैं कैपेसिटर है। तो इस कैपेसिटर को जो है हमारा चलते चलते जब इसका कैपेसिटी जब ख़राब हो जाता है तो ये हमारा डिसबैलेंस करने लग जाता है, किसी वोल्टेज में अप डाउन ये लोड सहने की क्षमता खो देता है, तो ये इसी तरह से फॉल्ट हो जाता है। तो इसके लिए देखिए आपको एक नया वाला ले लेना है और नया लेने के बाद में देखिए इस तरह से आपको सेम वोल्टेज का या कैपेसिटर यहाँ पे लगा लेना है। तो आपको देखिए ये वाला हमारा अच्छा वाला है, ये जो है हमारा पुराना वाला है। तो देख सकते हैं यहाँ पे सेम तरह का कैपेसिटर का वैल्यू है, वो चीज़ आपको ऐड करना है बस। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको लगा देता हूँ इसमें, और आपको यहाँ पे लगाते समय एक चीज़ ध्यान रखना है। तो यहाँ पे देखिए सर्किट में आपको कैसे पहचानना है कि प्लस और माइनस कौन सा है। तो माइनस का जो भाग है यहाँ पे देखिए ये वाइट पट्टी जो यहाँ पे दिया है ये हमारा माइनस का है और इस साइड हमारा प्लस का है। और कैपेसिटर में आपको कैसे पहचान कर पाएंगे कि कौन सा माइनस है और कौन सा प्लस है। तो ये जो भाग दिखाई देता है ये हमारा माइनस का है और बाकी जो इधर का भाग होता है वो हमारा प्लस का होता है। तो प्लस और माइनस को देखिए इस तरह से आपको मैचिंग करके लगाना है। आपका उल्टा लगाएंगे तो आपका काम नहीं करेगा, कैपेसिटर ब्लास्ट हो सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसी तरह से आपको दोनों को पॉइंट का सोल्डिंग कर लेना है। अब सोल्डिंग होने के बाद में आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, तो यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा सा सफाई कर लेना है। अब उसके बाद में इस सर्किट को देखिए आपको कैसे कनेक्शन करना है, आप इसको ध्यान से देखिएगा। मैं इसको आपको पूरी तरीके से यहाँ पे कनेक्शन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ये बन गया है, आप इसका फॉल्ट यहाँ पे क्लियर हो जाता है। अब देखिए इसको दोबारा लगाने के लिए देखिए इसी तरह से यहाँ पे होल जो दिखाई देता है इस होल में ही इस वायर को यहाँ से लगा लेना है। अब यहाँ पे लगाने के लिए देखिए इसको इस पॉइंट को देखिए यहाँ पे लेके आके आना है और इस तरह से यहाँ पे प्रेस कर देना है। यहाँ पे इस तरह से प्रेस कर देना है। अब उसके बाद में देखिए ये जो हमारा सर्किट है यहाँ पे लग चुका है। अब इसकी दोनों वायर को यहाँ से देखिए इस तरह से इस वाले जो होल है इस होल में आपको यहाँ से बाहर निकाल लेना है। अब इस वाले होल से बाहर निकालने के बाद में ये जो है टिक्की को यहाँ से आपको इस तरह से प्रेस कर देना है, कुछ इस तरीके से। उसके बाद में देखिए यहाँ पे जो रेड वायर है यहाँ पे हमारा एलईडी का प्लस में लग जाएगा और ये हमारा माइनस है, ये हमारा माइनस में कनेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए माइनस को यहाँ पे माइनस में कनेक्शन कर देता हूँ।
अब देखिए इसकी प्लस वायर है, इस प्लस वायर को यहाँ पे मैं, अब देखिए यहाँ पे मैंने प्लस और माइनस को यहाँ पे सोल्डिंग कर दिया हूँ। अब आइए इसको मैं चेक करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये हमारा ख़राब कैपेसिटर है, यहाँ पे आपको मैं चेक करके आपको दिखाता हूँ। देखिए अब इसमें हमारा किसी भी तरह का ब्लिंकिंग यहाँ पे देखिए नहीं दिखाई दे रहा है, देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए मैं इस डिफ्यूज़र को भी यहाँ पे लगा देता हूँ। अब देखिए ये हमारा बल्ब जो है बन के रेडी हो चुका है। अब किसी भी तरह का यहाँ पे कुछ भी डैमेज यहाँ पे दिखाई नहीं देगा, बिल्कुल नया जैसा ही दिखेगा इसमें। इस तरह से अगर आप रिपेयरिंग के लिए खोलते हैं तो। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा बल्ब जो है अब ब्लिंकिंग नहीं कर रहा है, क्योंकि जो ब्लिंकिंग करने का जो समस्या था वो हमारा इस वाले कैपेसिटर की वजह से हो रहा था। तो इस कैपेसिटर को एक रुपये में मैंने ख़रीदा और इसको लगा दिया और आपके सामने ये बल्ब जल गया है बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर कर देना, ताकि इस वीडियो को देखने के बाद में अपने घर के ख़राब एलईडी बल्ब को रिपेयर कर पाएंगे एक रुपये में। हमारे इस वीडियो को आप कौन सी शहर से देखते हैं, अपने प्यारे से शहर का नाम कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों, ताकि मैं आप सभी लोगों को thanks कर सकूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारा वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर दोस्तों।